तो आज बहुत ही एक special unboxing होने वाली है because exclusively टेक्तर पर आपको ये OnePlus 6T की unboxing देखने को मिलने वाली है सबसे पहले जी हाँ OnePlus 6 आया था और अब OnePlus 6T भी already आ चुका है बहुत सी चीज़े बदल गई है इस phone में OnePlus 6 से काफी फरक है ये देखते हैं कैसा लगता है ये देखने में और क्यों ये इतनी जल्दी आ चुका है तो ये रहा OnePlus का 6T जी हाँ 6T है ये और OnePlus 6 की बहुत जर्जा हुए थी और अब 6T की बारी already आ चुकी है इस साल में इसको immediately unbox करते हैं इसकी चोटी सी ये जैकेट है इसको हटाते है अब बॉक्स के अगर आप कुक्ली नजर मारें तो ये मिरर ब्लाक शेड में हमारे पास फोन आया है और 128GB का ही ये वेरियंट है तो 60 में आपको देखने को मिलने वाला है इमिडियेटली इसको खोलते हैं और देखने क्या है अन्लॉक तो स्पीड बड़ा लिखा हुआ है डबे के साथ में देखते हैं इसा क्या है तो as expected भई ड्रॉप नॉच आपको इसमें देखने को मिल रहा है फोन को अन करने पहले ही समझ में आ गया है कि भई ड्रॉप नॉच है फोन को अभी क्विकली स्विच अन करने के लिए दख देते हैं dual rare cameras vertically placed वैसे ही but fingerprint scanner देखने को नहीं मिल रहा है so that is definitely सबसे पहले ही आपको एक change देखने को मिल जाएगा और 3.5 mm jack भी नहीं है इसमें आपको वही type C port मिलने वाला है and of course you have your speakers along with that that is about it, आप quickly इसको switch on करते है and let's see where it goes from तब तक देखें बाकी डबे में क्या-क्या रखा हुआ है तो आपको in true OnePlus fashion आपको इसका जो एक cover है वो साथ ही मिलने वाला है cover हम लोग रख देते हैं साथ में और इसके इलावा phone के जो manuals हैं वो इसमें दिये हुए है you have all of that here इसको अभी हम side बे रखते हैं क्योंकि जादा interesting चीजें है देखने के लिए और यह रा invitation letter जो मिला हुआ है इसको खोल के देखते है and invitation letter जो है एक note है जो Pete Lau के तरफ से मिला हुआ है 5 years old and a million stories told so of course OnePlus 60 इनके लिए एक landmark event है जो आप फाइनली जहां पर पहुच चुके है यह रही आपके पास wire and type C है typical OnePlus की जैसे लाल wire है converter जो wire है वो साथ मिल रही है and you have the dash charging plug as well अब रखते हैं इसको वापस packing मुझे हमेशा इनकी बहुत पसंद आई है Apple के phones की and of course इनके phones की हमेशा जब भी खोलो याद रहता है कि आपने कुछ बहुत ही well packed देखा लगा so we're gonna put it back और अब देखते हैं कि phone कैसा है इसको रखो side में and there we go we're going to set up the phone now तो यह phone अब start हो चुका है और हमारे सामने यह है OnePlus 6T सबसे पहली नजर डालते ही आपको देखेगा कि यहां पर उन्होंने जो नौच है अपना वो अब drop के droplet के format में दे दिया है it is a drop notch that you're getting तो normal जो नौच था वो आप देखने को नहीं मिलने वाला 60 में you'll get the drop notch इसके इलाबा तूसरी चीज मैं फिर से दोरा रहा हूँ इसमें आपको 3.5 mm jack देखने को नहीं मिलेगा वो इन्होंने हटा दिया है simple आपको type C port मिलने वाला है नीचे along with the speakers और rare side पे जोहां पे पहले fingerprint scanner होता है वो भी अब देखने को नहीं मिलने वाला है simple plain design कर दिया है because इस phone में आपको under display fingerprint scanner देखने को मिलने वाला है और इसके इलावा phone में आपको वो ही OnePlus का design मिलने वाला है वो ही OnePlus का style मिलने वाला है everything else remains the same पर इसमें आपको 128 GB की internal storage मिलने वाली है and android 9 पे ये operate कर रहा है out of the box तो अगर हम इस पे चलें आप देखोगे 8 GB RAM, 128 GB storage और android version 9 पे ये phone operate कर रहा है there you go so that is what is new otherwise पकड़ने में phone वैसा ही महसूस होता है जैसे OnePlus 6 था it's nice, it's shiny and of course dual rare cameras मिल रहे है at the back flash के साथ और frontal camera of course आपको आपको ये पे notch के साथ मिलने वाला है everything else remains the same but कुछ बहुत major चीजे इनोंने अब बदल दी है colors of course इस phone में बहुत vibrant से लगेंगे and overall being android 9 काफी चीजे फरग लग भी रही है so जब हम finally इसका proper review करने वाले है तब हम आपको बताएंगे कि इसमें क्या खास है और क्या OnePlus 6 से better है overall phone looks very classy 3.5 mm jack जा चुका है fingerprint scanner जा चुका है वो अब under display fingerprint scanner है काफी चीजे बदल गई है देखते हैं finally OnePlus 6T OnePlus 6 से कितना better है और market में कैसा सवाइब करेगा